लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला शुक्रवार को सदन में किसी का नाम लिए बिना तंज कसते नजर आए। उन्होंने कहा कि आजकल यहाँ Mahabharata सुनाने का किस्सा ज्यादा चलता है। उन्होंने ये टिप्पणी उस वक्त की जब भाजपा सांसद प्रदीप पुरोहित ने आयुष मंत्रालय से संबंधित प्रश्न पूछने के दौरान रामायण के प्रसंग का उल्लेख किया। इस पर बिरला ने कहा, आप Mahabharata मत सुनाइए, आप प्रश्न पूछिए। आजकल Mahabharata सुनाने का किस्सा ज्यादा चलता है यहाँ। तो क्या कुछ है पूरा मामला आपको बताते हैं इस स्पेशल स्टोरी में। नमस्कार, आप देख रहे हैं capital TV, मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने शुक्रवार यानी 2 अगस्त को कहा कि सदन में हिंदू महाकाव्य Mahabharata की कहानियां खूब सुनाई जा रही हैं। उन्होंने ये टिप्पणी एक सांसद से ये कहते हुए कहा कि वे कहानियां ना सुनाए बल्कि मुद्दे पर आधारित प्रश्न पूछे। दरअसल ओडिशा के बारगढ़ से बीजेपी सांसद प्रदीप पुरोहित ने केंद्रीय आयुष मंत्री से एक प्रश्न पूछते हुए रामायण के प्रसंग का उल्लेख करते हुए इलाके में पाई जाने वाली जड़ी बूटियों के इतिहास को प्राचीन काल तक ले जाने की कोशिश की। एक न्यूज एजेंसी के मुताबिक ओम बिरला ने प्रश्नकाल के दौरान संसद सदस्य से कहा, कहानियां मत सुनाइए, सवाल पूछिए। उन्होंने आगे चुटकी लेते हुए कहा कि आजकल Mahabharata सुनाने का किस्सा ज्यादा चल रहा है यहाँ पर। ओम बिरला ने क्यों कही ये बात? लोकसभा अध्यक्ष का बयान उस घटना के बाद आया जब विपक्ष के नेता राहुल गांधी ने सदन में Mahabharata का हवाला देते हुए दावा किया था कि Mahabharata काल में जिस तरह से अभिमन्यु को चक्रव्यूह में फंसाया गया था, उसी तरह आज देश को भी चक्रव्यूह में फंसाया जा रहा है। कांग्रेस नेता ने कहा, चक्रव्यूह को छह लोग कंट्रोल कर रहे थे और इसमें हिंदुस्तान की जनता को ऐसे ही घेर कर मारा जा रहा है, जिस तरह हजारों साल पहले हरियाणा में अभिमन्यु को छह लोगों ने चक्रव्यूह में फंसाया था। राहुल गांधी ने क्या कहा था? दरअसल संसद सत्र के दौरान रायबरेली से सांसद राहुल गांधी ने कहा था, 21वीं सदी में एक और चक्रव्यूह तैयार किया गया है। ये कमल के रूप में है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस प्रतीक को अपनी छाती पर पहनते हैं। अभिमन्यु के साथ जो किया गया वही भारत के साथ, इसके युवाओं, महिलाओं, किसानों और छोटे एवं मध्यम व्यवसायियों के साथ किया जा रहा है। वहीं बीजेपी सांसद अनुराग ठाकुर ने राहुल गांधी पर पलटवार करते हुए कहा था कि कांग्रेस ने देश के लिए कई चक्रव्यूह बिछाए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश को कांग्रेस के चक्रव्यूह से बाहर निकाला है।
शिवराज सिंह चौहान ने किया Mahabharata का जिक्र। कृषि या किसान कल्याण मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने शुक्रवार को कांग्रेस के डीएनए में किसान विरोध होने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि 2014 में सत्ता में आने के बाद से नरेंद्र मोदी सरकार ने कृषि के क्षेत्र में प्राथमिकताओं को बदला, जिसके अच्छे परिणाम आज देखने को मिल रहे हैं। चौहान ने कांग्रेस सदस्य रणदीप सिंह सुरजेवाला का नाम लेते हुए कहा कि उन्होंने शकुनी का जिक्र किया। शकुनी छल और कपट का प्रतीक है। चौपड़ में तो धोखे से ही हराया गया था और चक्रव्यूह में फेयर वॉर से नहीं बल्कि घेर कर मारा गया था। उन्होंने प्रश्न किया कि कांग्रेस को अब क्यों चक्रव्यूह, शकुनी और चौपड़ याद आते हैं। उन्होंने कहा कि हम जब Mahabharata काल में जाते हैं तो हमें तो भगवान कृष्ण ही याद आते हैं, यदा यदा ही धर्मस्य याद आता है, हमको तो कन्हैया याद आते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ कुछ ऐसे किस्से जब सदन में मौजूद नेताओं की हरकतों से परेशान होकर ओम बिरला ने उनकी वाट लगा दी। 18वीं लोकसभा सत्र के पहले दिन से ही संसद में कुछ न कुछ हंगामा देखने को मिल रहा है। कभी इमरजेंसी के बयान को लेकर तो कभी सेंगोल के हटाने की मांग को लेकर सांसदों में विवाद की स्थिति बनी हुई है। संसद सत्र के चौथे दिन भी संसद के अंदर वैसा ही माहौल देखने को मिला था, जिसमें शपथ के वक्त स्पीकर काफी गुस्से में नजर आए। कांग्रेस सांसद शशि थरूर ने सत्र के चौथे दिन लोकसभा सदस्य के रूप में शपथ ली। इस दौरान स्पीकर ओम बिरला कांग्रेस सांसद पर नाराज हो गए। दरअसल शपथ लेने के बाद शशि थरूर जय संविधान का नारा लगाते हुए नजर आए, जिसके बाद उन्होंने स्पीकर ओम बिरला से हाथ मिलाया, जहां पर ओम बिरला ने उनके नारा लगाने वाली बात पर कहा कि आप संविधान की शपथ तो ले ही रहे हैं, तो इससे बोलने की क्या जरूरत है। राहुल गांधी को लगाई फटकार, मर्यादा में रहने की दी सलाह। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने सोमवार को विपक्ष के नेता राहुल गांधी को संसदीय प्रक्रिया नियम कम से कम एक बार और पढ़ने की सलाह दी। बिरला ने गांधी को ये सलाह तब दी जब उन्होंने केंद्रीय बजट पर सदन में अपने भाषण के दौरान उन लोगों का भी जिक्र किया जो कि लोकसभा के सदस्य नहीं हैं और तस्वीरें भी दिखाई देने की मांग की। लोकसभा अध्यक्ष ने राहुल गांधी को क्या कहा? अध्यक्ष ने कहा कि आप विपक्ष के नेता हैं, मैं उम्मीद करता हूं कि आप पहले सभी प्रक्रिया नियम एक बार और पढ़ें। बिरला को कई बार राहुल गांधी को प्रक्रिया के नियमों की याद दिलानी पड़ी है।
कांग्रेस सांसद पर क्यों भड़के लोकसभा स्पीकर? लोकसभा में शुक्रवार को प्रश्नकाल की कार्यवाही के दौरान जब केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री जेपी नड्डा एक सवाल का जवाब दे रहे थे, उस समय मणिकम टैगोर विपक्षी बेंच की तरफ अपनी सीट से पीछे जाकर खड़े होकर एक सांसद के साथ बातें कर रहे थे और उस समय उनकी पीठ लोकसभा अध्यक्ष के आसन की तरफ था, जिसके बाद लोकसभा स्पीकर ओम बिरला की नजर जैसे ही उनकी तरफ गई, उन्होंने जवाब दे रहे जेपी नड्डा को रोककर कांग्रेस के सचेत मणिकम को टैगोर को फटकार लगाते हुए कहा कि आप पीठ पीछे करके मत खड़े हुआ कीजिए, मैं दूंगा आपको वो भी ट्रेनिंग। कांग्रेस सांसद ने भी जवाब में बहस करते हुए ये पूछ लिया कि कैसे खड़े होना है। उनके जवाब पर नाराजगी जाहिर करते हुए लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने कहा, मैं वे भी ट्रेनिंग आपको दूंगा। इससे पहले 30 जुलाई को सदन की कार्रवाई के दौरान स्पीकर बिरला विपक्ष के नेता राहुल गांधी को भी आसन की तरफ पीठ नहीं करने की नसीहत दे चुके हैं। केंद्रीय मंत्री को लगाई फटकार। लोकसभा में एक केंद्रीय मंत्री की हरकत पर स्पीकर ओम बिरला को गुस्सा आ गया। दरअसल कैबिनेट मंत्री जेब में हाथ डालकर दूसरे सांसद से बात कर रहे थे। प्रश्नकाल के दौरान ओम बिरला ने केंद्रीय मंत्री से कहा कि मंत्री जी कृपया अपनी जेब से हाथ बाहर निकालिए। इसके बाद बिरला ने वहां मौजूद सभी सदस्यों से कहा कि सदन में जेब में हाथ डालकर ना घूमें। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि जो सांसद सदन में अपने मुद्दों को उठा रहे हैं उनके आगे से ना जाएं। गौरव गोगोई को क्यों लगी ओम बिरला की फटकार? लोकसभा अध्यक्ष ने सदन में विपक्ष के उपनेता गौरव गोगोई को अपने एक सदस्य को सवाल पूछने से मना करने के लिए बुधवार को आड़े हाथों लिया और कहा कि बोलने की आजादी सभी को है। बिरला ने प्रश्नकाल के दौरान डिजिटल इंडिया पहल से संबंधित एक पूरक प्रश्न पूछने से कांग्रेस सदस्य डॉक्टर किरसन नामदेव को रोकने के लिए गोगोई की आलोचना की। जब गोगोई ने नामदेव की सीट पर जाकर उन्हें सवाल पूछने से रोका, तब अध्यक्ष ने कहा, उपनेता प्रतिपक्ष आपके दल के सदस्य हैं, वो सवाल पूछ रहे हैं, उन्हें बोलने नहीं दे रहे हैं आप, ये तरीका ठीक नहीं है। बिरला ने कहा, बोलने की आजादी सभी के पास है, आप उन्हें रोकने जा रहे हो, नहीं, ये गलत है, ऐसा मत करिए, ये सदन है, सदन में किसी को भी नहीं रोक सकते, ऐसा मत कीजिए। उन्होंने आगे कहा कि कोई नया सदस्य चुनकर आया है और वो अपने क्षेत्र की बात पूछ रहा है, तो आप उन्हें बोलने से क्यों रोक रहे हैं।
इस तरीके से ओम बिरला सत्र के दौरान कई बार सांसदों की हरकतों पर नाराज नजर आए और उनकी क्लास भी जमकर लगाए, जिस पर विपक्ष को हमेशा से ही आपत्ति रही है। लेकिन इस पर आपका क्या कहना है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताते जाएं। फिलहाल मेरे साथ स्पेशल स्टोरी में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।